नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों बता दूं आपको कि Microsoft बहुत ही जल्द बंद हो रहा है, वो भी 15 जून 2022 को डेट अनाउंस कर दिया गया है Microsoft की तरफ से। यानी Microsoft में क्या बंद हो रहा है मैं आपको पूरी तरह से इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए पूरा देखना ताकि आपको पूरी तरह से बात समझ में आए कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। अगर आप Microsoft का यूज़ करते हो तो आपको छोड़ना है या नहीं छोड़ना है। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सभी के लिए। दोस्तों बता दूं आपको कि Microsoft Browser जो है उसकी शुरुआत 1955 में हुई थी, लगभग आ, कह सकते हैं कि 67 ईयर्स हो गए। और उस Browser का यूज़ बहुत सारे लोगों, जब शुरुआत में बहुत सारे लोगों ने किया था, लेकिन अभी 5% लोग भी नहीं कर रहे हैं Microsoft Browser का। यानी जो आपके कंप्यूटर में इंटरनेट एक्सप्लोरर बोल करके एक Browser आता होगा उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। तो ई ई का साइन से, ई का सिंबल से आपके डेस्कटॉप में या लैपटॉप में आप ज़रूर नज़र आता होगा इन Microsoft का अगर आपका प्रोडक्ट है तो उसमें आपको ई Browser करके आप आता होगा। लेकिन उसका इस्तेमाल आप लोग, मैं मेरे जो वीडियो देख रहे हैं मैं बता बता सकता हूँ ये कि वो लोग नहीं यूज़ करते होंगे। ज़्यादा से ज़्यादा लोग क्रोम यूज़ करते होंगे, क्रोम मोजिला यूज़ करते होंगे, मैक्सिमम लोग क्रोम और मोजिला यूज़ करते हैं, लेकिन Microsoft का यूज़ बहुत ज़्यादा कम हो गया। इसी वजह से Microsoft ने एक नया प्रोडक्ट लॉन्च किया, एक नया Browser जिसका नाम Microsoft एज रखा गया। और इसको बढ़ाने के लिए, इसका मतलब कह सकते हैं कि इस पे ज़्यादा ध्यान देने के लिए, इसको इंट्रोड्यूस करने के लिए, हालांकि ये चालू हो चुका है Microsoft एज, लेकिन इसको बढ़ावा देने के लिए Microsoft एक्सप्लोरर को पूरी तरह से बंद किया जा रहा है। यानी आपके अगर डेस्कटॉप में या लैपटॉप में ये Browser है तो उसको आप इस्तेमाल कर पाओगे, लेकिन उसका कोई अलग अलग से सपोर्ट नहीं मिलेगा, यानी टेक्निकल सपोर्ट कुछ नहीं मिलेगा, ना ही कोई अपडेट मिलेगा इसका। तो ये बंद नहीं होगा, लेकिन इसका वर्किंग करने का तरीका वो पूरी तरह से बंद हो जाएगा। यानी अगर आप सपोर्ट लेना चाहोगे कि मैं इंटरनेट एक्सप्लोरर यूज़ कर रहा हूँ, अगर इसमें कोई प्रॉब्लम आता है तो कोई टेक्निकल सपोर्ट लूँगा, तो ये पूरी तरह से बंद किया जा रहा है। वो भी 15 जून से बंद किया जाए, यानी अगले महीने से, अगले महीने का अगले साल यानी 2022 में जून में बंद किया जा रहा है 15 जून से। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट Information था, मुझे लगा आप लोगों के साथ SHARE करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं इसके बारे में जानना चाहेंगे कि Microsoft एज क्या होता है, Microsoft क्यों बंद हो रहा है। तो आशा करता हूँ ये वीडियो से आपको पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा। अगर कोई भी सवाल, कोई भी कुछ भी आपके मन में डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स के जरिए कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं, इसका जवाब आपको तुरंत मिल जाएगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।